दर्शकों नमस्कार, Mission India TV में मैं विजय तायडे आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, महाराष्ट्र राज्य में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। हर पार्टी के उम्मीदवार अपने प्रचार हेतु बाहर निकले हैं और अभी प्रचार का अंतिम दौर शुरू है। हम सभी विधानसभा क्षेत्र में जाकर ग्राउंड रिपोर्ट ले रहे हैं। ऐसे में हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के युवा नेता अमित जी बागेश्वर यहाँ उपस्थित है। ये जानते हैं युवा नेता अमित जी बागेश्वर से, इस बार बहुजन समाज पार्टी का हाथी विधान भवन में पहुंचेगा या फिर बैलेंस फोर्स के रूप में उभरेगा। अमित जी, आपका स्वागत है Mission India TV में। क्या बताओगे बहुजन समाज पार्टी की स्थिति क्या है महाराष्ट्र में?
धन्यवाद आपका। देखिए, महाराष्ट्र में अभी जो इलेक्शन हो रहे हैं विधानसभा के, इसमें अगर आप देखते हैं तो शिवसेना बीजेपी एक साथ मिलकर इलेक्शन लड़ रही है, कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस ये एक साथ मिलकर इलेक्शन लड़ रही है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी इस देश की ऐसी एकमेव पार्टी है और महाराष्ट्र में जो उभर रही है, तो हम अपने दम पे बाबा साहब का हाथी इस इलेक्शन में लेके आए हैं और बाबा साहब के हाथी के दम पे, बाबा साहब के विचारों के दम पे बहुजन समाज पार्टी बहुजन पुरुषों के, बहुजन महापुरुषों के विचारों के दम पे इस महाराष्ट्र में इलेक्शन कंडक्ट कर रही है। तो निश्चित ही बहुजन समाज पार्टी को इसमें यश मिलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हम अपने महाराष्ट्र में आमदार चुन के लाएंगे। बहुत सी ऐसी सीट सीट्स है जहाँ पे हम आगाड़ी पे है और वहाँ से हम हंड्रेड परसेंट वहाँ से हम हमारा आमदार चुन के लाएंगे।
अमित जी, जैसा कि आप बता रहे हैं कि महाराष्ट्र से आप BSP के उम्मीदवार इस बार जरूर चुन के लाएंगे। आपने बहुत, आप इस कम उम्र में आपने बहुत सारे चुनाव देखे हैं, लेकिन जब सत्ताधारी पार्टियां होती है तो चुनाव के दौर में वो अपना रुख बता देती है और मतदाताओं को अपनी ओर खींचने के लिए वो उनको प्रभावित करती है। ऐसे में बहुजन समाज पार्टी की क्या भूमिका होगी?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी एक कैडर बेस्ड पार्टी है। यहाँ पे कार्यकर्ता जो तैयार होता है, एक कैडर बेस्ड कार्यकर्ता तैयार होता है, जो कैडर बहुजन समाज पार्टी महापुरुषों के विचार के आधार पर चलाती है और वो कैडर आज गांव-गांव, बस्ती-बस्ती में बहुजन समाज पार्टी ने पहुंचाने का काम किया है। कांग्रेस बीजेपी ये हमेशा दारू और मटन के ऊपर इलेक्शन लड़ती है, इनके पास विकास के मुद्दे कुछ होते नहीं है। आप देखिए, अभी शिवसेना बीजेपी का विकास का कोई मुद्दा नहीं है। वो बोल रहे हैं हम पाँच रुपये में खाना देंगे और दस रुपये में खाना देंगे। क्या पाँच और दस रुपये के खाने के लिए महाराष्ट्र का विकास होने वाला है क्या? अरे खाना तो हम बना सकते हैं, खाना तो कोई भी गरीब खाता है, लेकिन खाना बनाने के लिए जो रोजगार चाहिए वो रोजगार उपलब्ध कराने की इन्होंने बात करनी चाहिए। तो ये बोल रहे हैं कि हम पाँच रुपये और दस रुपये में हम खाना देंगे, तो इससे क्या महाराष्ट्र का विकास होने वाला नहीं है। आज तक हमने कांग्रेस की सरकार देखी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस की सरकार देखी है, लेकिन इन सरकारों में भी आज तक रोजगार उपलब्ध नहीं हुआ है। आज भी महाराष्ट्र में देखिए कितने किसानों आत्महत्या कर रहे हैं। आत्महत्या पंद्रह हज़ार से ज़्यादा किसानों की आत्महत्या हो चुकी है। आज भी जो बुजुर्ग है उनको पेंशन नहीं मिल रही है, माताएं हैं जो विधवा है उनको पेंशन नहीं मिल रही है। महाराष्ट्र में स्कूल कॉलेजेस में उच्च दर्जे की शिक्षण प्रणाली सरकार के पास नहीं है, जबकि भारतीय संविधान ने हमें राइट टू एजुकेशन दिया है, लेकिन वो महाराष्ट्र में हमें दिखता नहीं है। इसलिए बहुजन समाज पार्टी एक में ऐसी पार्टी है जो कहने में विश्वास नहीं रखती है, वो करने में विश्वास रखती है। क्योंकि हमारे पार्टी में कभी भी इलेक्शन का कोई घोषणा पत्र हम घोषित नहीं करते, क्योंकि डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने जो संविधान लिखा है, मान्यवर कांशीराम साहब ने भी कहा है कि जब भी इलेक्शन आता है तो हम कोई घोषणा पत्र नहीं करते हैं, भारतीय संविधान ही हमारा एक घोषणा पत्र है और उसको हम अमल में लाने के लिए ही इलेक्शन कंडक्ट करते हैं।
हाँ, अमित जी, जैसा आप बता रहे कि आपके उम्मीदवार चुनकर आने वाले हैं, लेकिन अक्सर BSP पे आरोप लगाए जाते हैं कि BSP पैसे वालों को टिकट देती है और चुनाव तक पैसा लिए तक उनका इस्तेमाल करती है और फिर बाद में उनको छोड़ देती है। ऐसे उम्मीदवार और बाद में आपके पदाधिकारी या कार्यकर्ता बन के नहीं रहते। इस बार क्या रणनीति है?
नहीं, देखिए, ये जो आरोप प्रत्यारोप करते हैं ये मनुवादी विचारधारा के लोग हैं जो कांग्रेस बीजेपी ने हमेशा पाल के रखे हैं, और इनके आरोप प्रत्यारोप से हमारी पार्टी को कुछ नुकसान नहीं होता है। देखिए, ये BSP एक में ऐसी पार्टी है जो कैडर बेस कार्यकर्ताओं के साथ नेताओं को भी सामने लाती है। बहुजन समाज पार्टी आज अगर किसी को उम्मीदवारी देती है तो उसको जांच की उम्मीदवारी देती है कि ये उम्मीदवार इलेक्शन लड़ने के काबिल है या नहीं है। हमने हमारे कार्यकर्ताओं को भी टिकट दी है। मैक्सिमम अगर आप देखते हैं 2014 के इलेक्शन में भी हमने मैक्सिमम कार्यकर्ताओं को टिकट दी थी। आज 2019 में भी मान्यवर खासदार डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ साहब ने जो उम्मीदवार दिए हैं उसमें से मैक्सिमम उम्मीदवार हमारे बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता है। हमने बाहर के लोगों को टिकट जिनको भी दी है, लेकिन वो चुन के आने के हिसाब से टिकट दी है, लेकिन कुछ कारणवश अपना स्वार्थ देख के बहुजन समाज पार्टी से कुछ लोग जुड़ते हैं इलेक्शन के समय और इलेक्शन होने के बाद वो चले जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बहुजन समाज पार्टी उनसे पैसे लेती है और टिकट देती है, वो भी एक स्वार्थ के तो तौर पर हमसे जुड़ते हैं कि वो इलेक्शन में चुन के आएँगे। लेकिन बहुजन समाज पार्टी अपना कैडर तैयार करती है और करती रहेंगी।
मुझे ये बताइए अमित जी कि आपकी मजबूत स्थिति विदर्भ में कहाँ कहाँ पर है?
देखिए, विदर्भ ये बहुजन समाज पार्टी का गढ़ माना जाता है महाराष्ट्र में, और विदर्भ में हम पूरी जितनी सीटें 62 हम यहाँ पे पूरे विधानसभा में लड़ा रहे हैं। तो मैक्सिमम जो सीट्स है हमारी आज आघाड़ी पे है। अगर आप विदर्भ में अगर थोड़ा सर्च करोगे तो विदर्भ में ज़्यादा से ज़्यादा टिकट पे हम फाइट दे रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आमदार इस बार आपको बहुजन समाज पार्टी के महाराष्ट्र विधानसभा में दिखेंगे।
अमित जी, अंतिम सवाल है समय को देखते हुए, अभी आप समाज से क्या अपील करोगे कि आपके उम्मीदवार को किस तरह जिताया जा सके?
देखिए, आज की जो परिस्थिति है महाराष्ट्र की, वो महाराष्ट्र की परिस्थिति जब से ये महाराष्ट्र अलग हुआ है तब से वही परिस्थिति आज भी है। इसलिए अगर हमें सही मायने में महाराष्ट्र का विकास करना है, विदर्भ का विकास करना है, विदर्भ महाराष्ट्र से अलग करके एक विदर्भ राज्य का निर्माण करना है, तो इस महाराष्ट्र में बहुजन समाज पार्टी की सरकार लाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं आपसे अपील करता हूँ कि जहाँ जहाँ बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट है, बहुजन समाज पार्टी का सिंबल हाथी है, जिस हाथी पे डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने इलेक्शन लड़ा था, उसी हाथी के सामने वाली बटन दबाकर आपको हमारे बहुजन समाज पार्टी का उम्मीदवार को जिताना है, ताकि हम इस महाराष्ट्र को, इस विदर्भ को न्याय दे सके और यहाँ की समस्याओं का निवारण कर सके। इसलिए बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार को आपको चुन के लाना जरूरी है। और मैं आपसे उम्मीद भी करता हूँ और आपसे विनती भी करता हूँ कि आने वाले 21 तारीख के दिन जहाँ जहाँ बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार है उनको भारी मतों से विजयी बनाकर 24 तारीख को इस महाराष्ट्र विधानसभा में नीला झंडा आप लहराएंगे, यही आपसे विनती करता हूँ। जय भीम, धन्यवाद।
तो दर्शकों, ये थे अमित जी बागेश्वर, बहुजन समाज पार्टी के उभरते नेता, युवा नेता, जाबाज नेता जिन्हें कहा जाता है। ऐसे कुछ नेताओं से हम मिलते रहेंगे। तब तक आप देखते रहिए Mission India TV.